सब्सक्राइब कीजिए इंचान जी टेकनिकल चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कर दोस्तो मैं हूँ इंचान सेक और आप सबी को स्वागत है मेरा चैनल इंचान जी टेकनिकल में दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप आपने Windows सिस्टेम की मादद से eyeball button router को full configure कर पाएंगे with static IP तो फिर चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आप आपने computer में favorite browser को open कर लिजे open होने के बाद उसका जो search or type URL option है वहाँ पर आपने जो eyeball button का जो router है उसका जो default gateway है उसे लिख दीजिए 192.168.1.1 और एंटर कर दीजिए एंटर कर देंगे तो आपके समने eyeball button login फेज आ जाएगा आपको पासवर्ट डालना है वह है admin लिंकने के बाद आपको ok करना है और इस सब आपका आपनी router के पीछे sticker में लिखा हुआ मिल जागा दोस्तों login करने के बाद अगर आपके सामने ऐसा page आता है तो ठीक है बड़ अगर आपके सामने इस तरह का page आता है तो आप तो आप simply advanced setting में click कर दिए advanced setting में click करते है आपको fix इस तरह का page आ जाएगा आपके सामने उसके बाद आपको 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 क्लिक करने के बाद आपको करने के बाद आपको नीचे की तरह मिलेगा ऊकर का उपसे तो आपको आपको मालूम नहीं है तो आप आपने नेट और कोपरेटर से पूछ लेजिए उसके बाद लिख दीजिए लिखने के बाद आपको नीचे की तरह मिलेगा ऊकर का उपसे तो आप करने के बाद आपको मिलेगा प्राइमाई ऐसे आई डी जो आपके मोबल में सो होता है वाइफाई कनेक्शन करने के बाद तो आप यहां पर आपने जो मन चाहे नाम है या फिर मन पसंद नाम है उसे लिख दीजिए जासकि मैं आप दे रहा हूं इंचन जी टीनिकल तो कर सकते लिखने के बादद आपको नीचे की तरफ लिखी से कमें की करना है जो इसके बाद आप कर लिखकर नैम है वह सीखुरिटी में उसके बद आपके हैं पर security mode select करना है जो डिसेबल है अभी उसे आप select कर लीजिए click करते हैं आपके साम में बहुत सरा option आजाएगे तो मैं यहां पर mix wpa2 ps के इसको select कर लेता हूँ यहीं मुझे अच्छा लगता है configuration के लिए हार mobile में connect हो जाता है उसके बद आपको यहां पर security key डालना है ठीक है तो यह security key आपका minimum 8 characters होना चाहिए और highest 63 digits ठीक है तो मैं आपको दिखाने के लिए 1 से 8 तक डाल देता हूँ लिखने के बाद आपको फिट से नीचे की तरह मिल जाएगा ok option तो ok में click कर देंगे तो आपको फिट से वह pop-up पे जाएगा ok कर देंगे तो आपका जो configure है और configure हो जाएगा तो दोस्तो यह था आज का वीडियो उमीद है आपको आच्छा लगा है अगर आच्छा लगा है तो प्लीज लाइक और सेर कीजिए और मेरे चल्म का अब जाएब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर जाहिन दोस्तों